हेलो एवरीवन, सभी का स्वागत है, सभी को जोहार, जय हिंद। झारखंड कांस्टेबल चार दो हज़ार पंद्रह और झारखंड कांस्टेबल 2023-24 वाले जो नए छात्र हैं उनसे रिलेटेड बहुत महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाला है और वो जानकारी स्टे से रिलेटेड है। मैं यहाँ पे सबसे पहले क्वेश्चन इरेज कर देता हूँ कि आपके क्वेश्चंस क्या हैं। तो चार दो हज़ार पंद्रह वाले छात्रों के जो है क्वेश्चंस ये हैं कि स्टे लग गया है हमारी बहाली को लेके, अब न्यू वैकेंसी में कोई भी प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ेगा। ये पुराने छात्रों का जो है वो क्वेश्चंस है या वो कहते हैं, ठीक है। दूसरा जो है वो प्रश्न है नए छात्र जो 2023-24 में फॉर्म को सबमिट किए हैं, उनका कहना ये है कि सर पुरानी बहाली जो चार दो हज़ार पंद्रह वाला सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है तो उसमें स्टे लग गया है, तो क्या मेरा रनिंग होगा झारखंड कांस्टेबल का या नहीं होगा। तो देखिए आज दोनों बातों को मैं ये क्लियर कर दूंगा और हंड्रेड परसेंट प्रूफ के साथ क्लियर करूंगा और सच भी यही है। इसको आप जितना जल्दी हो सके एक्सेप्ट कर लीजिए, नहीं तो आने वाले टाइम में, टाइम में जो है वो बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है आपको, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बात करूं स्टे के, तो स्टे ये होता है कि स्टे मतलब हो गया कि कोई भी वैकेंसी में जो है वो फाइनल नहीं कर सकता है, मतलब ज्वाइनिंग नहीं दे सकता है, मेरिट नहीं निकाल सकता है, और ये चीज़ें जो है वो स्टे में काम आता है। बाकी जो बोलिएगा कि कोई प्रक्रिया को अवरुद्ध किया जाए या रोका जाए कुछ समय के लिए, ऐसा बिल्कुल भी स्टे का मतलब नहीं है। और वो चीज़ें आप यहाँ पे देखेंगे कि स्टे जो चार दो हज़ार पंद्रह वाले छात्रों के सुप्रीम कोर्ट में जो केस चल रहे हैं उसमें डॉक्यूमेंट्स में क्लियर लिखा हुआ है। और ये चीज़ें यहाँ पे आप देखेंगे, ये ऑफिशियल जो है वो डॉक्यूमेंट्स है, इसको मैंने यहाँ पर बोल्ड अक्षर में लिख दिया है। In the meantime the respondents shall not proceed with the finalization of the selection process. और यही चीज़ मैं आपको हमेशा से शुरू से बताते आ रहा हूँ कि फाइनल नहीं कर जा-, कर सकता है कोई वैकेंसी को। मीन्स 2023-24 को जो वैकेंसी निकली है इसमें मेरिट सिर्फ नहीं निकाल सकता, उसके बाद जितनी भी प्रक्रियाएं हैं वो सरकार जैसे से पूरा कर सकती है। जितने भी प्रक्रियाएं मतलब फिजिकल ले सकती है, फिजिकल में आएगा रनिंग आपका ले सकती है, रिटन एग्जाम ले सकती है, मेडिकल आपका करा सकती है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका करा सकती है। सिर्फ इतना होगा कि मेरिट नहीं निकाला जाएगा। आप मेरी बातें समझ रहे होंगे, और अगर नहीं समझ रहे हैं तो आप जिस दुविधा में हैं आप रह सकते हैं, मैं आपको रोकने वाला नहीं। लेकिन जो बोलिएगा कि स्टे के लिए बहुत सारे पुराने छात्र बोल रहे थे, चार दो हज़ार पंद्रह वाले छात्र, कि वकील ने कहा है कि स्टे लग गया है। मैं मानता हूं कि वकील ने कहा होगा कि स्टे लग गया है, लेकिन स्टे लगा कहाँ है, किस स्टेज पे लगता है, वो जानने की ज़रूरत है। और वो चीज़ें मैंने यहाँ पे आपको बता दिया है कि सिर्फ मेरिट जो है, मेरिट नहीं निकाल सकती जेएसएससी और सरकार, बाकी जो है जितनी भी प्रक्रियाएं हैं वो पूर्ण कर सकती है। और ये चीज़ें आप लोगों ने यहाँ पर देखा कि shall not proceed with the finalization of the selection process.
अब मेरी बातें आपको समझ में आ गई होगी। बाकी नए छात्र जो 2023-24 वाले छात्र हैं वो सब रनिंग पर विशेष ध्यान दें, क्योंकि आपका रनिंग का डेट कभी भी आ सकता है, इसके लिए कोई प्रूफ देने की ज़रूरत यहाँ पे नहीं है। ये चीज़ें आप देखेंगे तो सीएम का निर्देश, सितंबर तक चालीस हज़ार युवाओं को दे नौकरी। और यहाँ इलेक्शन है, मैं शुरू से बोलता आ रहा हूँ, कभी भी जो है वो वैकेंसी का पिटारा खुल जाएगा। रनिंग के लिए जहाँ तक बात है तो एक्साइज का रनिंग के लिए जो है डेट यहाँ पर रिलीज़ कर चुका है जेएसएससी, और जिस तरह से हमारे मुख्यमंत्री साहब ने कहा कि जून लास्ट में, लेकिन जून में नहीं होगा, जुलाई में मोस्ट प्रोबेबली जो है वो संभावना है कि आपके रनिंग स्टार्ट कर दी जाएंगी। उसका झारखंड कांस्टेबल की बारी आएगी, जिला पुलिस की बारी आएगी। तो देखिए एक बार जहां प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा रनिंग के लिए एक्साइज वाला, तो उसी प्रोसेस में जो है जिला कांस्टेबल का भी बहाली को आगे बढ़ाया जाएगा, क्योंकि सारे अरेंजमेंट जो है वो एक्साइज वाला रनिंग लेते समय हो जाएगा। जितने भी पुलिस फोर्स हैं, जितने भी प्रोसेस होते हैं और भी, तो उसी कड़ी में जो है जिला पुलिस वाले जो भी छात्रों को रनिंग के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। तो इसलिए परेशान नहीं होना है और सच्चाई से अवगत खुद को कराइए और गुमराह नहीं होना है कि स्टे लग गया है तो कुछ नहीं होने वाला है, कुछ भी हो सकता है, इतना आप याद रखिए। और स्टे का साफ साफ मतलब मैंने यहाँ पे आपको बता दिया है, और जिस तरह से डॉक्यूमेंट में भी क्लियर लिखा हुआ है कि फाइनलाइजेशन नहीं किया जा सकता है, मेरिट नहीं निकाला जा सकता है, बाकी जितनी भी प्रक्रियाएं हैं वो पूर्ण की जा सकती है और इससे कुछ विशेष प्रूफ देने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप समझदार हैं तो मेरी बातें आप समझ गए होंगे। और नए स्टूडेंट को क्या करना है, पुराने स्टूडेंट जो हैं वो ज़्यादा हतोत्साहित ना हों। अगर स्टे लगा है तो और नहीं भी लगा है तो इससे आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि जब तक इस वैकेंसी को फाइनलाइज किया जाएगा तब तक आपका भी केस वहाँ पे फाइनल हो जाएगा और कुछ विशेष टाइम नहीं लगने वाला है। मैंने आज से दो महीना पहले ही आपको बता चुका हूँ कि अगस्त तक जो है आपका भी जजमेंट जो है वो फाइनल आ जाएगा। इसके लिए निश्चित रहिए, चाहे वो स्टूडेंट के फेवर में हो या ना भी हो, ठीक है, लेकिन जजमेंट जो है आपके फाइनल आ जाएंगे सुप्रीम कोर्ट से भी। इसलिए ज़्यादा परेशान नहीं होना है और स्टे विस्टे पे जो है विशेष ध्यान आपको देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि स्टे जो है आपके लिए कुछ अच्छा काम नहीं करने वाला है कि स्टे के लिए उतना दिमाग लगाएं आप, ठीक है। बाकी इस चैनल पर अगर नहीं हुआ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा लीजिएगा। आप सभी का शुक्रिया, धन्यवाद।